इडियट घर में मा बहन नहीं है और जिन्दगी बर बहनी बनी रहोगी तो क्या इस जवानी का अचाड डालोगी अचाड बना कर चाट लू या चिकन पकोड़ा बना कर खालू आए देख के रहे ले अचाड तो जूपकर बड़े आदब से मेरी किताब उठा दे अगर ना उठाओ तो तो हम तुम्हें इस दुनिया से उठा देंगे क्या कालेज में नहीं भरती लगती है बस यू समझे अब आज पहला दिन हमसे जो टकराता है और हमारा शागित बन जाता है समझ लो कालेज में टीज जाता है चल अब तुझे खास लोगों से मिलातो चल अब मेरा काम होन हम तुझे पुरे साल का कोर्स एक दिन में पड़ा रहे और तुझे डाउट कर रहा है इस काले से आउट हो जाया सा हाँ वे उस्तादों पर भरोसा करने से ही शागिर्दों को कामया भी मिलती है अब खंडर के जरों के चकड़ तुझे किसी मुंसिपाल्टी के डबबे वाले स्कूल से आया है क्या तुझे इतने भी तमीज नहीं उस्तादों के आगे आगे नहीं पीचे पीचे चला जाता है इनसे मिलिए यह हमारे कॉलेज के पर्मनेन प्रेसिडेंट मिश्टर अधिकारी इस कॉलेज के स्टूडेंट को किसको पास करना है किसे फेल करना है सब यही करते हैं खुद तीन साल से फेल हो रहे हैं क्या बोला बे यह नहीं सर में तो आपकी इत्कारीब कर रहा था, स्र— मैं इन से कह रहा था, कि आप स््टुडंटस्तों से इतना प्यार करते है, इतना प्यार करते हैं कि खुद आगे बढ़ते ही नहीं contradde आप तो आगे बढ़िए मैं तो बढ़ जाओंगा लेकिन आप इतने आगी क्यों बढ़ रहे हो मैं वो नहीं हूँ पिचेटो यह है मिश्टर डैनी जी कमपनी के बॉस जी मिंस गर्ल्स अगर आपका दिल हिष्ट्री और मैट से उप गया हो और आपको मुझ मजा करनी हो तो आप इनसे मिलिए इस का बाप यही दंदा करता था और बेटा कर रहा है ठीक का ना सर अब इनसे मिलिए मिश्टर धर्मा BSF याने के ब्राउन शुगर फोर्स के डॉन ले बावा न थैंक्स येस थैंक्स तेरी दो गंडी मज लेए आजा कबुतर चल दे से आँ तोनों मिलके गुटरगु करते चल मिस्टर धर्मा मैं यहाँ पढ़ने नहीं पढ़ने आया हूँ मैं तुम सब लोगों को इतिहास पढ़ाऊंगा अरे यार इतिहास पढ़ पढ़के हम तो बोर हो ही गये हैं लगता है हमारे बच्चे भी बोर हो जाएंगे मुझे खुशी हुई के आपको अपने बच्चों की अभी से फिकर है जरा उन माबाब कि भी फिकर किजे जो अपना पेट काटकर आप जैसी अउलादों को पढ़ा रहे हैं है मिस्टर लरेंज यह दुआ कैसा एक दुआ तो दिल से उढ़ता है यह दुआ कहां से उढ़ता है मालूम नहीं है आपकी गाना गाना बुरा नहीं है जरा सुर में गाय किजे अगली बार अबने किताब उठाईए पढ़ना है मुझे टाच अबने गाना गाना यक्स लेकिन पढ़ना है ना मुझे है पढ़ना I said get out of the class अभी दुआ का जाना पड़ेगा वह मंदिर के बार गाना पड़ेगा मरवादिया तो आप ही गाकर बटाये न मिस्ट थपडवाली मैं गाना भी गाता हूँ और बजाता भी हूँ लेकिन क्लास्रूम में नहीं, बाहर हाँ, एक बात जरूर बता दूँ कि मेरे घर में मा तो नहीं है लेकिन एक बहन जरूर है और आप ही के पास बैठिये सुईटी सकसे ना क्या? तू? Come on, let's get down to the business राकेश अवस्ती Yes, Sir गीता बक्षी Yes, Sir काली काली चरन ये कौन साब है? जिनकी एटेंडेंस पूरे महने की पहले से लगी हुई है और मंदिर में हाजरी लगाने पुझारी आता है भगवान नहीं आप अपने भगवान से कहिएगा के मंदिर से उनका नाम काट दिया गया है जब तक इस मंदिर की चोखट पर माथा टिकने नहीं आएंगे एटेंडेंस नहीं लगेगी ये पैकट किसका है कौन लाया इसे ये क्या है सर्फ ये वो जहर है जिसका हिलाद सिर्फ मौत है मैं अच्छे तरह से जानता हूँ वो शरीफ जादा कौन है लेकिन हरा आदमी को सुधरने का मौका मिनना चाहिए इसलिए मैं आखरी मौका देता हूँ आज आपकी फालतू बगबग की वज़े से हमारा बहुत कीमती वक्त बरबाद हो गया है उमीद है कि कल इन सब बातों को भूल कर आप हमें सिर्फ वो ही सबजेक्ट पढ़ाएंगे जिसके लिए कि आपको इस कॉलेज में भेजा गया है ओके अरे भांवी कहा है? मैं तजी छोड़ाँ गी ने ठत रुप सुईती की बची मैं क्या किया? क्यो? तुने कुछ नहीं किया? पहले क्यों नहीं बताया? क्यों वो तेरे भाईया है? सॉरी बाबा सॉरी लिकिन अब एखास बात बता रहे हुन भाईया अभी तक कुँ आ रहे है क्या मतलब है तेरा अगर तु हमारे घर दुलहन बनकर आ जाए तो मुझे कोई अतराज नहीं होगा तेरा मतलब है मैं तेरी भावी बन जाओ क्यों क्या खाया भी मेरे भाईया में शकल से पागल, अकल से दिवाना और बाची से आवारा लगता है हुष्ण वाले तेरा जवाब नहीं भाई विजया शिर्फ हटी मिली, कब आप नहीं मिला भुरू, सुना है आजकल विजय सक्सिना के घर के बड़े चकर लगा रही है अच्छा, अरे तो क्यों ना गुरू से पहले जेला ही शक्कर खा जाए चल, चलो, ते ते साभी को तुम? हाँ, सिर्फ हम और तुम? हम तो अपनी आखें बंद रखेंगे और तुम कुछ दिखाओगी तो भी नहीं देखेंगे हमने अपनी आखें बंद कर ली अब चल्द से गुरू के साथ शुरू हो जाओ, हाँ सर, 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 कजया वो गया, आप चल्दे चलिए तो मुस्यमत कड़ी हो जाएगी समंदर में बाढ़ आए जाएगी और मचलिया पेड़ में उपर चड़ मैटेगी क्या बकवाज कर रहे हो बकवाज नहीं, सर, मैं आखो देखा हाल बता रहाँ, सर ओ आधिकारी है, वो सुदा के पिछे-पिछे बातरूम में गुज गया आप चल्दे जाएए, सर, वरना राम तेरी गंगा महिली हो गई, नहीं हो जाएगी आज तुम लोगों को क्लासरूम में नहीं, बातरूम में पढ़ाँगा और ऐसा सबक पढ़ाँगा के जब-जब बातरूम में जाओगे, मेरी याद जरूर आएगी अमारे रास्ते से हट जाना नहीं तो तेरी को सुलाना लूगा बेटे बाप को नहीं सुलाते, बाप बेटे को सुलाता है तेरी तो बातरूम में जाएगा बातरूम में जाएगा बंद कर दो अब बता विजे, सिरी कोलेज कब जोइन किया? बस थोड़े ही दिन पहले इसका मतलब यह हुआ कि तुने लंका में कदम तो रख दिया लेकिन अभी तक पता नहीं कि रावन कौन है कॉलेज तो विद्या का मंदीर कहलाता है तो इसे लंका क्यों कह रहा है? इसलिए कि यह कॉलेज नहीं मुझरमों का अड़्डा है ड्रग्स, घुंडागर्दी क्या कुछ नहीं होता यहां पर और यह सब जानते हुए भी आप हाथ पे हाथ धरे बैठे क्या करूं? जिस लंका का राक्षस आप अभी पकड़कर लाए हैं ऐसी पिटाई किजिए कि उसकी औलाद तक जुर्म की बात सजने से भी खाबे यह इतना असा नहीं यह विजह सकसे ना साहब यह अधिकारी ताश की गड़्डी का एक मामली सा पत्ता है इसके खुलाम, बेगम, बादशा कितने रसुक वाले, कितने ताकतवर हैं यह आप नहीं जानते वारे हिंदुस्तान की पुलिस फोर्स मुझरिमों को सजा देने के वज़ा है उनकी ताकत उनके रसुक का कितनी इज़त के साथ बयान कर रही है इसका मतलब आपका कोलेज में आना अधिकारी को ग्रिफतार करना यह सब एक ठोंग था, नाटक था नहीं विजए बिलकुल नहीं लेकिन अधिकारी को अगर मैने नहीं छोड़ा तो ऐसा नाटक शुरू होगा कि तुम अपने आपको बचा नहीं सकोगे ऐसे शातिर बदमाश हैं कि कब दिन को रात में बदलते हैं कुछ समझ में नहीं आएगा वो आप कुछ नहीं कर पाएंगे जिस लरकी की इज़त लूटने की कोशिश की गई है वो जब आदालत में खड़ी होकर बयान देगी न वो साला साल के लिए अंदर जरूर जाएगा वो बयान देगी तब ना सुदा बयान जरूर देगी तुम्हें इतना भरोसा है अपनी सुदा पर बिल्कुल बात इतनी बढ़ गई है अब समझा कि मेरा सीधा साधा दोस्त एकदम से टारा सिंग कैसे बन गया अरे वो बात नहीं है जो तु समझ रहा है वो सुटी की सहली है इसमें इतना गबराने की क्या बात है लेकिन मैं उनसे कहूंगी कैसे जैसे बॉबी में डिमपल कापडिया ने कहा था कैमत से कैमत तक में जुही चाव लाने और दिल में मादूरी दिक्षितने I love you वो पलेट कर एक थपड मारेंगे और बोलेंगे कि मैं तुमारा प्रोफेसर हूं या बॉइफ्रेंड क्यों प्रोफेसर बॉइफ्रेंड नहीं बन सकता क्या उसे प्यार करने का हक नहीं है हाँ है तो सही लेकिन तुम्हारे भाईया मुझे कुछ रूखे रूखे लगे रूखे रूखे होते तो तेरी इज़त बचाने के लिए खुद की जान को खत्रे में ना डालते बगल से ही चले जाते सुखे सुखे यार तेरी बात में दम तो है इसका मतलब सरफ मैं ही तेरे भाईया पे उहू नहीं हूँ वो भी मुझ पे उहू है यानि के आग तोनों तरफ लगी हुई है बिलकुल इससे पहले की जमाने की फायर ब्रिगेडी साब को ठंडा कर दे इसे और भड़का दे भाईया भी आ गए अब मैं क्या करूँ वही जो मैंने समझाया ठीक है आप जी मैं सुटी कहा है सिटी बजा रही है जी मेरा मतलब चाही बना रही है बैठी न मैं तो बैठूंगा ही आप बैठिये कहां सामने पास में नहीं बैठ सकती पास में क्यूं चान पर खेलकर आपने मेरी इसत बचाई है किसी का शुक्रिया इतनी दूर से कैसे अदा किया जा सकता है शुक्रिया जबान के जरीए फासले से भी अदा किया जा सकता है मगर फासले से आप कैसे भड़कीगी कौन सी आप वो वो फाइर ब्रिगेट की आप जिससे जमाने के आने से पहले ही भड़कानी है क्या जमाने के आने से पर नहीं नहीं जिसमें आत्मों का नहीं जिसमों का मेलन करना है क्या बग रही हो? वही माधूरी ने जो डिंपल के भाई से कयामत से कयामत के रास्ते पह पका था क्या? जो ही ने चैवाले के दिल में बगा था पर क्या? वही जो आपको बखना है सॉरी, मुझे बोलना है अब जो भी बोलना है, जल्दी बोलिए जल्दी कैसे बोलू? ठीक है, आखे बन करके बोलती हूँ I love you काली बाबू, आपने कॉलेज में ताला लगवा कर अपने दोस्तों को तो लॉक अप से छुडवा लिया लेकिन आज अगर उस लड़की ने अपना बयान दोरा दिया तो आपके दोस्त साथ साल के लिए अंदर जाएंगे साथ में आपकी इज़त भी बीच बाजार में नीलाम हो जाएंगे खेरादी, मैं तेरी तरह खेराद में नहीं पैदा हुआ हूँ काली नाम है मेरा, काली जब मैं पैदा हुआ था, तो मेरे बाप ने इतने धमा के किये थे कि पूरा शहर पैरा हो गया था आज फैसा ही थमाका काली करेगा मेरी समझ में ये नहीं आता केस टूफान को कैसे रोका जाए बात बढ़ती जा रही है एक बहुत आसान तरीका है बढ़ती बात घट जाएगी वो कैसे? मिस्टर सकसेना मिस्टर अधीकारी से माफी मांग ले और कहे दे कि वो अपने किये पर शर्मिनदा है किस बात की माफी मांगो? ज्यादा बनने की जरूरत नहीं है सकसेना साहब पूरा कॉलेज ये जान चुका है कि आपने अकेले में मौका पाकर सुधा वर्मा का हाथ पकड़ा जब अधीकारी ने वो देख लिया और आपको लगा कि अब आपका मुकाला हो जाएगा तो आपने अपनी कालिक अधीकारी के मुँपे पोट दी इस आदमे को शर्म आनी चाहिए ये सरासर मुझे पर छूटा इल्दाम लगा रहा है और साथी साथ उस मासूम लड़की को भी बदनाम कर रहा है जी हाँ ये सारी बाते हमें उस मासूम लड़की नहीं बताई है आईए प्लीज से मुझा बात विजा सक्षेरा हाई हाई विजा सक्षेरा हाई हाई विजा सक्षेरा हाई हाई विजा सक्षेरा हाई हाई विजा सक्षेरा मुझा बात विजा सक्षेरा हाई हाई शांतो जाए विजा सक्षेरा हाई हाई आव बेटे, आव क्या ये सच है कि विजय सक्सेना के डर से कल तुमने अपनी जबान नहीं खोली? बोलो सुथा डरो मत, यहाँ पे तुम्हारा कोई कुछ नहीं विगार सकता, बोलो बोलो सुथा क्या ये सच है कि कल जो तुम्हारे साथ घिनावनी हरकत की गई, वो अधिकारी ने नहीं बलके मिस्चर विजय सक्सेना ने की? ये सच है तुमारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? दिमाग इसका नहीं, आपका खराब हो गया है, वरना इसी गंदी हरकत आप कभी नहीं करते सर, सर ये जूट है, एक साज़िश है मेरे खिलाब, सुधा को जरूर की.. क्या दुश्मन ये सुधा की आपसे? कोई वजा तो होनी चाहिए जवाब दीजिए सर, सर मुझे कुछ नहीं मालूम लेकिन.. आप जाने या ना जाने लेकिन आपकी भलाई इसी में है कि आप अपने किये पे शर्मिंदा हो ये और में सुधा और अधिकारिस्टे माफिय मांगिए नहीं तो सर अम लोग स्ट्राइक कर देंगे आप लोग ऐसे कुछ नहीं करेंगे आप लोग ऐसे कुछ नहीं करेंगे मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर उसको नहीं अकी माफिय मांग रहा हूं जो मैंने नहीं किया है मैं इसी काबिल हूँ कि तुम मुसर नफरत करो तुम आप यहां किसलिए आई हो मैं बताती हूँ सुधा तुम्हारी दूशे नहीं है आप दीदी ने मेरी इज़त बचाने के लिए आपकी इज़त को मिट्टी में मिला दिया मैं मश्बूर थी सुधा मुझसे अपनी इस बहन का दर्द देखा नहीं गया देखो तुम ही देखो उन दरिंदो ने अपने नाखुन इसके जिसम में कैसे गार दिये थे अगर सुधा उनका कहा न मानती तो वो मेरी बेटी की इज़त लूट लेते हम कहीं मुझस दिखाने के लाहिक नहीं रहते प्लीज दीदी को माफ कर दीजिए कौन थे वो लोग अब मैं ना अपनी बेहन की इज़त खतरे में डाल सकती हूँ और नहीं आपकी जान को मैं तुम्हारी मजबुरी समझता हूँ सुधा तकिन एक बात यात रखना मैं मजबुर नहीं हूँ ए डमरू जे साब पटापट दो प्लेट समोसा ला आभी लाय साब सुईटी क्या हूँआ क्या सोच रही हूँ मेरे जगा कोई होर आ गया क्या मजब छोड़ो विशाल मुझे तो बहुत डर लग रहा है कही भाईया को हमारे बारे में पता चल गया तो ओफो तुमारे भाईया है या मुगले आजम विशाल अभी हो डमरू जे साब क्या है क्या है समस्था है Tiya और ये क्या है कोक्रुँज है तो समझ देख कवग आनधी कावच अबयोओआ क्या कर रहे न वटकामार लेकिन यह कोक्रुज है saab कोक्रुज अबयो क्या हुआ खाना ये फ्टापूदो तुम्हारा मतलब है कि हम ये गंदगी खाएं? चलो सुटी अबे होई, पहला पैसा रख पैसा अरे किस बात के पैसे? विशाल पैसे दे दू नहीं, ये रोज-रोज की दादागिरी नहीं चलेगी आज फैसला होई जाए ऐसा? क्यों, दादा पन्ने की कोशिश कर रहा है, हाँ? अरे दादा के लिए तो तुम कर रहे हो सड़ी-गली चीजे जबरदस्ती बेचकर अपनी जेब भर रहे हो ये सड़ी-गली नहीं, फर्स क्राज चीज है अब तु इसे खाएगा भी और इसकी तारीब भी करेगा आज के बाद समोसे में तो क्या, अगर केंटीन में भी कोक्रोच नजर आ गया न, तो मार मार कर तेरी शकल को समोसा बना दूगा ये आप ठीक नहीं कर रहे है? क्या मतलब है तुमारा? सीधी सी बात है, जिस बात को सारा कॉलेज जानता है, आप कैसे नहीं जानते है? कौन सी बात? इस कॉंट्रेक्ट से आप मेरा नहीं, बलकि काली चरन का नाम काट रहे हैं और काली चरन दूसरों को काटता है, खुद नहीं करता है उबर वाले ने इस दुनिया में हर किसी का बाप पैदा किया है और अगर काली चरन अपने इस बाप को मिलना चाहे, तो आकर मिल ले अपने सारा गयर कानूनी दंदा सिटी कॉले से ही करते हैं वहां में किसी किसम का खत्रा नहीं है पुलीस क्या कॉलेज में नहीं आ सकता है? हिंदुस्तान में स्कूल्स और कॉलेजिस को विद्या का मंदर कहते हैं टेंपल्स ऑफ एजूकेशन और मंदरों में पुलीस कभी नहीं गुस्ती है हम्, बेरी स्मार्ट मैन खरैती, जी रिचर्ड साब को माव की डिलिवरी आज ही दे दो माफी चाहता हूं सर लेकिन ये डिलिवरी आज रात को नहीं हो सकती क्योंकि कैंटीन में ताला लग चुका है और ये कांट्रेक्ट कैंसल कर दिया गया है किस ने किया है करे उसी चूचू के मुरब्य विजय सक्सेना ने करवाया होगा आप यहां पर परेशान हो रहे हैं और वो अपनी माशूका के साथ रंगरिलिया मना रहा होगा